हाय फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर Musharraf Husain और मैं इस हफ्ते से एक नया सेक्शन शुरू करने जा रहा हूं जिसको मैंने नाम दिया है Swasthgyan Q&A session। तो हर हफ्ते आपको आपके सवालात, आपके प्रश्नों के जवाब मिलेंगे जो भी आपके स्वास्थ्य से संबंधित हो, किसी बीमारी की आप जानकारी लेना चाहते हैं या आप कुछ अपने स्वास्थ्य से संबंधित पूछना चाहते हैं। तो मैंने एक पोल दिया था आप लोगों को, मैं आपको धन्यवाद करता हूं कि आप लोगों ने उस पर मुझे रिस्पॉन्स दिया और आप लोगों के सवाल भी मेरे तक आए हैं। मैं उन सवालों को आपके सामने अभी एक एक करके रखूँगा और मैं आपको एक बड़ा सा thanks कहना चाहता हूँ कि आपने मुझे प्रेरित किया, मोटिवेट किया इस सेशन को कंटिन्यू करने के लिए। अगर आपके सवाल आते रहेंगे तो मैं आगे हर हफ्ते संडे को ये आपके आंसर्स लेके आया करूँगा। तो शुरुआत करते हैं आपका Swasthgyan Q&A। जो पहला सवाल मुझे मिला है Swasthgyan Q&A से रिलेटेड, वो है एन एस के टेक्निकल गर्ल्स की तरफ से। उन्होंने लिखा है कि जो nariyal paani है, क्या उसको निकाल के 3 से 4 घंटे तक किसी बोतल या glass में रख के इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें कोई नुकसान तो नहीं है। तो देखिए, जो nariyal paani है अगर आप उसको फ्रेश यूज़ करते हैं तो उसके ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। रीज़न यह है कि अगर आप उसको nariyal paani को बोतल में या glass में नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे रखते हैं तो उसके जो न्यूट्रिएंट्स की वैल्यू है वो कम हो जाती है और उसके फ़ायदे कम हो जाते हैं। हाँ, उसको आप फ्रिज में रख के टाइट बंद करके छोड़ सकते हैं 2-3 घंटे के लिए, लेकिन अगर आप नॉर्मल टेम्परेचर पे इस nariyal paani को रख के पीते हैं बाद में तो उसका आपको उतना फ़ायदा नहीं मिलेगा। तो मेरी सलाह है कि आप जब भी nariyal paani पिएँ उसको फ्रेश ही पिएँ, फ़ौरन निकालें और तभी पिएँ, या आप 1 घंटे के अंदर अंदर इस पानी को इस्तेमाल कर लें। जो दूसरा सवाल है वो है, अ, एम डी पाशा की तरफ से। उन्होंने पूछा है कि kya gurde ki pathri से kidney ख़राब हो सकते हैं, किडनी फेल हो सकते हैं? तो पाशा जी देखिए, अ, ये डिपेंड करता है कि आपकी पथरी का साइज़ क्या है, वो, अ, उसकी लोकेशन क्या है किडनी के अंदर, और कहीं वो आपका पेशाब तो नहीं रोक रही है। अगर कोई छोटी पथरी है, 5 6 7 एम एम की पथरी है जिससे आपके पेशाब का रास्ता नहीं रुक रहा है, तो उससे आपको कोई नुकसान नहीं है, उसका आपका किडनी पे कोई असर नहीं पड़-, पड़ने वाला है और आप इसको मेडिकल मैनेजमेंट से दवाइयों के साथ या ज़्यादा पानी पीने के साथ भी इस पथरी को निकाल सकते हैं। लेकिन अगर कोई ऐसी पथरी है जो पेशाब के रास्ते को रोक रही है, ऐसी जगह पे है जिसका साइज़ बड़ा है, जो पेशाब को पूरी तरह से किडनी से बाहर नहीं निकलने दे रही है, तो फिर ये आपकी किडनी को नुकसान पहुंचा सकती है। और अगर आपके किडनी के अंदर लगातार 3 महीने तक पेशाब भरा रहे, जिसको हाइड्रोनेफ्रोसिस कहते हैं, तो ये आपकी किडनी को पूरी तरह से डैमेज भी कर सकती है, ख़राब कर सकती है, फेल भी कर सकती है और उसके बाद पथरी को निकालने के बजाय किडनी को निकालने की भी ज़रूरत पड़ सकती है। तो इसलिए अगर ऐसा बड़ा पत्थर है जिसने आपके पेशाब को रोक रखा है, तो बिना देर किए, बिना किसी की बात माने फ़ौरन आप यूरोलॉजिस्ट से मिले और इस पथरी को निकाल दें, सो that आपका किडनी को बचाया जा सके।
तीसरा सवाल है एस खानम चैनल की तरफ से, उनका सवाल है कि जो dengue का मच्छर है एडीज़ इजिप्टाई, इससे और कौन कौन सी बीमारियां फैलती हैं और क्या dengue के ख़िलाफ़ कोई वैक्सीन मार्केट में अवेलेबल है या नहीं है। जो dengue का मच्छर है जिसको एडीज़ इजिप्टाई के नाम से जानते हैं, ये dengue बीमारी तो फैलाता ही फैलाता है, इसके अलावा ये कुछ और बीमारियां भी ट्रांसमिट करता है जिसमें से बहुत ज़्यादा कॉमन है येलो फीवर। येलो फीवर भी ये एडीज़ इजिप्टाई के थ्रू फैलती है। चिकनगुनिया भी इसी वायरस, इसी मच्छर के थ्रू फैलता है। और एक जो जीका वायरस है, जीका वायरस बीमारी है, वो भी एडीज़ इजिप्टाई मच्छर के काटने से ही फैलती है। जो दूसरा सवाल है आपका कि क्या dengue virus के ख़िलाफ़ कोई वैक्सीन मार्केट में अवेलेबल है, तो वैक्सीन तो अवेलेबल है, कुछ मुल्कों ने, कुछ देशों में ये वैक्सीन बनाई गई है, मगर इनका उस लेवल पे इस्तेमाल नहीं हुआ है, ये उतनी कारागर भी नहीं है। उसका कारण यह है क्योंकि dengue के अलग अलग स्ट्रेन होते हैं और हमें नहीं पता होता कि एक स्ट्रेन जो इस बार आया वही अगली बार आएगा, और एक स्ट्रेन का एंटीबॉडी दूसरे स्ट्रेन के अगेंस्ट काम भी नहीं करता है, तो इसलिए इसका कोई वर्ल्ड वाइड यूज़ नहीं है। हिंदुस्तान में अभी dengue का कोई वायरस, dengue virus का कोई वैक्सीन अवेलेबल नहीं है। अगला सवाल भी ये dengue virus से संबंधित ही है, ये स्वास्थ्य ज्ञान चैनल की तरफ से सवाल आया है। उनका ये पूछना है कि अगर किसी को dengue bukhar एक बार हो जाए तो क्या उसको फिर से dengue bukhar हो सकता है या नहीं। तो सीधा सवाल यह है कि अगर किसी को एक बार dengue हो गया तो उसको पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है कि अगली बार भी dengue हो सकता है। उसका कारण यह है क्योंकि dengue के अलग अलग स्ट्रेन होते हैं और हिंदुस्तान में जो है मेनली चार तरह के स्ट्रेन्स हैं जिसको D one, D two, D three और डी फोर के नाम से जानते हैं। एक वायरस का स्ट्रेन से अगर dengue हो जाता है तो ये इस स्ट्रेन के अगेंस्ट तो एंटीबॉडी बना लेता है और हाँ आगे इस स्ट्रेन से कभी भी इस मरीज़ को dengue bukhar नहीं होगा। लेकिन जो बाकी तीन बचे अगर उनमें से कोई स्ट्रेन आ जाता है तो फिर उसको भी dengue bukhar हो सकता है, क्योंकि एक स्ट्रेन का एंटीबॉडी बाकी वायरस के अगेंस्ट काम नहीं करता। इसलिए बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि एक बार अगर किसी को dengue bukhar हो जाता है तो उसको दोबारा से भी dengue हो सकता है अगर सावधानियाँ ना बरती जाएँ तो। अगला सवाल है M R A X channel की तरफ से, इन्होंने अंग्रेज़ी में लिखा है। इन्होंने पूछा है कि उनको Alopecia के कई सारे पैचेस हैं, ये बहुत सारी दवाइयाँ इस्तेमाल कर चुके हैं, लगा के lehsun, प्याज, अदरक, सारे जूसेस ये इस पर अप्लाई कर चुके हैं, लेकिन इनको किसी तरह का किसी भी दवाई से फ़ायदा नहीं हो रहा है। तो दोस्त, आपको मैं ऊपर आई बटन में एक वीडियो दे रहा हूँ, आप ये वीडियो देख लीजिएगा। इसमें मैंने तीन तरह के तेल बताए हैं, आप इन तीन तेलों को इस्तेमाल करें जिनके नाम मैं फिर से आपको बता देता हूँ। एक होता है रोगन बैज़ा मुर्ग, दूसरा है रोगन ज़रारी और तीसरा होता है रोगन आंवला। इन तीनों ऑयल्स को आप two is to two is to one के रेशियो में मिला के रख लें और जो आपके पैचेज़ हैं उन पे सुबह शाम मालिश करें और बाकी सर में one is to one is to के रेशियो मिला के और नॉर्मल ऑयल की तरह इस्तेमाल करें। एक चीज़ आपको समझनी पड़ेगी, क्योंकि ये बीमारी आसान नहीं है, मुश्किल बीमारी है, थोड़ा आपको पेशेंस रखना पड़ेगा और इसको लगातार इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये दो तीन चार महीने लगाने के बाद बाल आ जाएंगे, फिर छोड़ेंगे, फिर चले जाएंगे, बट इन ऑयल्स को लगाने का कोई नुकसान नहीं है, आप इनको लगातार भी लगा सकते हैं। तो एक बार जब आपके बाल आ जाएं तो इसको one is to one is to one के रेशियो में लगातार इस्तेमाल करते रहिए। अगर आपको फिर से पैच दिखता है तो फिर आप उस पर फिर से two is to two is to one के रेशियो में मालिश कर सकते हैं। जो नेक्स्ट सवाल है और इस सेशन का आखिरी सवाल है, वो आया है मिस मदीहा सहर की तरफ से। उन्होंने पूछा है कि ज़्यादा फ्राइड खाने से, चिकना तला खाने से, बहुत ज़्यादा फैटी फूड खाने से क्या लीवर फेल होता है? तो बात है कि हाँ और ना दोनों। देखिए, अगर आप बहुत ज़्यादा फ्राइड खाते हैं, बहुत ज़्यादा चिकना खाते हैं, बहुत ज़्यादा फैट खाते हैं और अगर आप एक्सरसाइज नहीं करते हैं और ये फैट अगर जमा होता रहता है तब तो नुकसान है। लेकिन अगर आप एक्सरसाइज करके कैलोरीज को बर्न करते हैं और इस फैट को लीवर पे जमा होने से रोक लेते हैं तो लीवर फेल होने के चांसेस नहीं है। लेकिन अगर ये चिकनाई आपके लीवर पे जमा होने लगती है तो इसको फैटी लीवर डिजीज़ कहते हैं। और जब ये फैटी लीवर डिजीज़ के ग्रेड बढ़ने लगते हैं, जैसे ये ग्रेड टू की तरफ जाता है या ग्रेड थ्री की तरफ जाता है, तो फिर यहाँ पे cirrhosis of liver होने के चांसेस बढ़ जाते हैं और cirrhosis of liver जो है लीवर फेलियर का एक स्टेज है। तो ये कहना गलत नहीं होगा कि ज़्यादा चिकना खाने वालों को लीवर फेलियर होने के चांसेस हैं। अगर फैटी लीवर है तो लीवर फेलियर भी हो सकता है। तो I hope कि मैं आप लोगों के सारे आंसर्स के ठीक ठीक जवाब दे पाया। अगर आपको ये जवाब ठीक लगे हों, पसंद आए हों, तो आप लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा लें सो that आपको सारे नोटिफिकेशंस मिलते रहें। मुझे पता है आप मेरे वीडियोस देखते हैं, लेकिन सब्सक्राइबर्स का वीडियो देखे जाना कम है बामुकाबले नए लोगों के। सो धन्यवाद, thank you.